हेलो फ्रेंद्स मेरा नाम है और आप लोग देख रहे हैं और दोस्तों आज के इस वीड़े में हम लोग एक बैटरी लेवल इंडिकेटर बनाने वाले हैं तो इसको नम बनाने के लिए सबसे पहले हम लोगो लीडी चाहिए मैं हाँ पर चार लीडी यूज़ कर रहा हूँ और इसका जो दोनों लेक रहता है लीडी का उसको मैं फोल्ड कर ले रहा हूँ अब ऐसे ही करके मैं और एक लीडी भी लूँगा उसका जो नेगिटिव बनाने लेगे उसको पहले मैं फोल्ड कर लूँगा और एक LED का मैंने दोनों लेक को फोल कर दिया अब जो पहले वाला LED था हम लोगा उसका मैं पॉजिटिव वाला ले रहा हूं और इस वाले LED का नेगेटीव वाला लेक को मैं सल्डा कर दे रहा हूं अब मैं वाले लेक को मैं फोल्ड कर रहा हूँ और यह पॉजिटिव वाला लेगे फ्रेंट्स अब यहां पर मैं ऐसे एक और दूसरा वाला LED रह रहा हूँ और उसका जो नेगटिव वाला लेगे उसको भी मैं फोल्ड कर दे रहा हूँ तो फ्रेंड्स अगर आपको यह समझ में नहीं आ रहोगा कैसे में कर रहा हूं तो आप लोग चिंता मत कीजिए मैंने आखिर में डाइग्रम दिया है तो आप लोग वहां से देख सकते हैं तो देख लीजे मैंने इन दोनों को भी सोल्डर कर लिया है अब मैं इस लेक को भी फोल्ड कर दूँगा पॉसिटिव वाले को और फ्रेंड्स जो हमारे चैनल पर नुए है इस हमारे चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए फिर मैं एक और लीडिय ले रहा हूं और उसको भी ऐसी सेम सोल्डर कर लूँगा मैं अब फोल्ड करने के बाद यहां पर मैं 1K का रेजिस्टेंस ले रहा हूं आप को लर कोड देख कर देश का अब इसको मैं एकदम आख्री वाले जो हम लोग का पॉजिटिव वाले लेक था एकदम आख्री का उससे मैं शुरू कर रहा हूं सोल्डर करना आप आप लोग को सामने से नहीं करना पीछे से करना है फ्रेंट्स तो देख लिजे मैं सुल्डर करना स्टार्ट कर दियो अब मैं दूसरा और एक रेजिस्टेंस लूँगा और इसको कुछ इस मीडिल में मैं सुल्डर कर दूँगा जा पर हम लोग ने पॉजिटिव और नेग अब बता सकते मुझे को तो देख लिजे मैं और एक एल एडी को भी यहां पर सुल्डर कर रहा हूं ऐसे ही करके मैं चारो एल डेइस्टेंस को सुल्डर कर दूँगा इस चारो एलीडी इस पर अब यह जो हम लोग का डेइस्टेंस का लेक बचा हुए है उन लोग को मैं ऐसे फोल्ड कर दूँगा ऐसे गर के और सारो को एक से कनेक्ट कर दूँगा तो देख सकते मैंने कर लिया है अब मैं इसको सुल्डर कर दूँगा कुछ इस तरह से तो फ्रेंज जो हमारे चैनल पर निवे प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर दिएगा और देख लीजे यहां पर में 12 वोल्ड का बैटरी जो है वो ले लिया हो तीनों को प्रेल में करेक्टर दिया सड़ी सीरीज में करेक्टर दिया फेंस अब मैं आप लोग को मल्टीमेटर से बैटरी का कितना वोल्टेज दे रहा है कितना वोल्टेज है दिखाते हैं तो एक सेगेंड रुक जाईए इसका प्रोब थोड़ा धीला हो गया तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 10.18 वोल्टेज यह दे रहा है क्योंकि यह बैटरी थोड़ा डिस्चार्ज है अभी चार्ज नहीं है फुल्ली तो देख लिए अब जैसे ही मैं कनेक्टर रहूंगा लेट के अब जो हम लोग ने बैटरी लेवल इंडिकेटर बनाया था तो तीन लेटी जलेगा क्योंकि हम लोग का जो बैटरी था बैटरी है फुली चार्ज नहीं है लगबक 75% चार्ज है इसलिए देख लिए तीन जल रहा है और जब हम लोग का बादा मोल्ट का यह बैट वह से पाजुटिःव और नेकितिव को मैं नाक्सर दूंगे एक साथ से लिरीज का जैसे कि आब देखे होते है अब यह बचार्जर नेगिटिव रही हम लोग उसको मैं दूसरे रही हम लोग को सेस्टो इस नेकिटिव पर आसरे करना है कि अब इसके बाद सब्सक्रह बचया हम लोग एक पॉजिटीव खाली कि उसको मैंसे ले लूँगा और यहापर हम लोग को के का रेस्टेंस लगा देना है कुछ इस तरह से बीच में मदिल में यहापर हम लोग उने पॉजिटीव और नेगीटिव को जोड़ा था लेडी का तो देख लिजिए चार अधी कुछ हार्ट कन्नेक्शन तो है नहीं फ्रेंट्स इतना है कन्नेक्शन condition है अब यहां पर हम लोगो को पॉसिटिव बाला बैटरी का देदेना है तो यह हम लोगो का फरेंट्स है तो उमीद कर तो आपलोगों वीडियो बढ़ियरलगेक लगजाए तो प्लिज वीडियो को लािक कर दीजीगा और हमारे चैनल को Сस्क्राइबब पर दीजीजा और बाकि कुछ थो हैं नहीं बताने के लिए तो देख लिए यही हम लोगों का बैटरी लेवल ने काड़ है तो